जनवरी से लेकर जुलाई तक की रिपोर्ट में आइए हम आपको बताते हैं कि भोजपुरी का नंबर 1 स्टार कौन है। जी हाँ, ये बड़ी ही कांटे की टक्कर है। कभी किसी की पॉपुलैरिटी ऊपर हुई तो कभी किसी की पॉपुलैरिटी डाउन हुई, लेकिन भाई इस बार मानना पड़ेगा कि PAWAN KHESARI के बीच कांटे की टक्कर रही। खेसारी लाल यादव की एकमात्र फिल्म कूली नंबर 1 रिलीज हुई और इसने बॉक्स ऑफिस पे तहलका मचाया है, लेकिन इन सब से आगे PAWAN सिंह है। जी हाँ, PAWAN सिंह की फिल्मों ने धमाका भी मचाया और शोर भी किया। आपको बता दें कि PAWAN सिंह की फिल्में, चाहे वो क्रैक फाइटर रही हो, मैंने उनको सजन चुन लिया रही हो, या हाल ही में रिलीज जय हिंद रही हो, इन तीनों फिल्मों ने धमाका किया और अच्छा बिजनेस किया। साथ ही साथ जय हिंद ने तो रिकॉर्ड ब्रेकिंग बिजनेस किया। बनारस के आनंद मंदिर में इस फिल्म ने एक दिन में 1,09,000 का बिजनेस करके एक नया कीर्तिमान स्थापित किया। आपको बता दें कि PAWAN सिंह की फिल्म मैंने उनको सजन चुन लिया ने भी कई कीर्तिमान स्थापित किए। फिल्म का गाना आरा का उठलाली भी काफ़ी पॉपुलर हुआ। साथ ही साथ फिल्म के ट्रेलर ने भी धूम मचाया और उससे भी ज़्यादा फिल्म को जब YouTube पर रिलीज़ किया गया तो एक दिन में 90 लाख लोगों ने इसे देखा, जो कि पहली बार YouTube पर रिलीज़ की गई किसी भी मूवी के लिए ये हाईएस्ट व्यू था। आपको बता दें कि इन सब में खेसारी भी पीछे नहीं है। फिर खेसारी की भले ही कूली नंबर 1 रिलीज क्यों ना हुई हो, लेकिन कूली नंबर 1 ने भी YouTube पे तहलका मचाया। फिर चाहे कूली नंबर 1 का गाना रहा हो, फिर चाहे कूली नंबर 1 का ट्रेलर रहा हो, या फिर चाहे कूली नंबर 1 रिलीज हुई हो, कूली नंबर 1 भोजपुरी इंडस्ट्री के लिए एक ऐसी फिल्म बनी जो अपने साथ एक सोशल मैसेज भी देती है। और ये अच्छी बात है कि खेसारी अब ऐसी फिल्मों में आ रहे हैं जो एक सोशल मैसेज देती हुई हो। संघर्ष के बाद खेसारी की कूली नंबर 1 एक ऐसी फिल्म है जिसे दर्शकों ने ढेर सारा प्यार दिया। फिर दर्शकों ने ये नहीं देखा कि वो खेसारी की फिल्म है, भले ही वो PAWAN के फैन रहे हों, NIRHUA के फैन रहे हों, RITEsh के या फिर प्रदीप पांडे चिंटू के, सभी ने इस फिल्म को देखा, सराहा और इसे अप्रिशिएट किया। साथ ही साथ खेसारी की एक्टिंग की भी दाद देनी पड़ेगी, दिनों दिन इनकी एक्टिंग निखर रही है। अब बात कर लेते हैं NIRHUA की। तो भाई ये साल NIRHUA के लिए कुछ खास नहीं रहा। आप ये कह सकते हैं कि उनकी एक फिल्म शेर हिंदुस्तान ने बॉक्स ऑफिस पे अच्छा बिजनेस किया, लेकिन अभी तक उनकी जितनी भी रिलीज फिल्में हैं, फिर वो चाहे NIRHUA चले लंदन ही क्यों न हो या फिर जय वीरू रही हो, इन दोनों फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर कोई अच्छा कमाल नहीं दिखाया। साथ ही साथ आपको बता दें कि NIRHUA ने राजनीतिक पारी शुरू की है। जब से उन्होंने राजनीति में कदम रखा है उनकी पॉपुलैरिटी दुगनी हो गई है। पॉपुलैरिटी के मामले में एक वक्त में NIRHUA KHESARI और PAWAN से भी ज़्यादा हाई पे चल रहे थे। आपको बता दें कि पॉपुलैरिटी के इस गेम में NIRHUA PAWAN और KHESARI को काफ़ी पीछे भी छोड़ चुके थे, क्योंकि उनकी सीधी टक्कर जो अखिलेश यादव से थी। लेकिन जैसे ही वो चुनाव हारे और फिर से फिल्मी मैदान में आए, पॉपुलैरिटी में थोड़ी सी गिरावट हो गई और अब पॉपुलैरिटी के मामले में PAWAN सिंह सबसे ऊपर चल रहे हैं। इसके पीछे अक्षरा सिंह का विवाद जो है, और साथ ही अक्षरा सिंह के विवाद में PAWAN सिंह को काफ़ी फायदा हुआ है। फिल्म जय हिंद हिट हुई, फिर मैंने उनको सजन चुन लिया को यूट्यूब पे अच्छा रिस्पॉन्स मिला और अब बताया जा रहा है कि हो सकता है NIRHUA के साथ या फिर KHESARI के साथ उनकी कोई फिल्म भी आ जाए, जो कि भोजपुरी इंडस्ट्री के साथ साथ भोजपुरी फैंस के भी ये ड्रीम ख्वाहिश है। तो ले दे के इस वक्त आप कह सकते हैं पहले स्थान पर हैं PAWAN सिंह और उनसे थोड़ा सा, या यूं कह ले इंच मात्र थोड़ा सा पीछे हैं खेसारी लाल यादव। इसलिए भी आप कह सकते हैं कि उनके सावन के एल्बमों ने PAWAN सिंह के एल्बमों से ज़्यादा धूम मचाई है। साथ ही साथ वो नए नए कीर्तिमान स्थापित करते जा रहे हैं। साथ ही साथ वो भोजपुरी के एक ऐसे एक्टर बनते जा रहे हैं जो सोशल वर्क में ज़्यादा बिलीव कर रहे हैं, जो कि खेसारी से पहले भोजपुरी इंडस्ट्री में ये चलन बड़ा ही कम था, लेकिन इसे खेसारी बढ़ा रहे हैं, लोगों की मदद कर रहे हैं। फिर वो चाहे बिहार में बाढ़ पीड़ितों की मदद हो या फिर किसी भी आपदा में बिहार को कोई भी हानि हो, खेसारी पहले पहुंच जाते हैं। यानी कि इस क्रम में आप खेसारी को इंच मात्र पीछे रख सकती हैं। और तीसरे नंबर पर हैं दिनेश लाल यादव NIRHUA और चौथे पायदान पे है RITESH पांडे। जी हाँ, इनकी एंट्री बड़ी ही धांसू हुई है और बड़ी ही आश्चर्यचकित कर देने वाली है, क्योंकि आजकल RITESH पांडे तेजी से भोजपुरी इंडस्ट्री में बढ़ रहे हैं, लोग उन्हें पसंद कर रहे हैं, सुन रहे हैं।
और ये आगे आने वाली एक नई पौध के लिए अच्छी खबर है। और पांचवें स्थान पे हैं प्रदीप पांडे चिंटू। तो यकीन है आपको हमारी ये रिपोर्ट पसंद आई होगी। हाँ, फिर ऐसी एक रिपोर्ट आएगी जो कि 5 या 6 महीने बाद आएगी, जो स्केल तैयार करेगी कि भोजपुरी इंडस्ट्री में कौन नंबर 1 की रेस में है। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।